C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। kaksha 7 के सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतर्गत भूगोल की ध्वनि पाठ्यपुस्तक humara paryavaran. आइए अब सुनते हैं अध्याय दो। शीर्षक है हमारी prithvi ke andar. अध्याय दो, हमारी prithvi ke andar, पृष्ठ संख्या सात। आइए सुनते हैं इसका पाठ। हमारी पृथ्वी एक गतिशील ग्रह है। इसके अंदर एवं बाहर निरंतर परिवर्तन होता रहता है। क्या आपने कभी सोचा है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है? पृथ्वी किन पदार्थों से बनी है? पृथ्वी का आंतरिक भाग। एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक के ऊपर एक संकेंद्री परतों से बनी है, जिसे हम चित्र 2.1 में देख सकते हैं, जो इसी पृष्ठ पर दिया हुआ है। पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को परपटी कहते हैं। यह सबसे पतली परत होती है। यह महाद्वीपीय संहति में 35 किलोमीटर एवं समुद्री सतह में केवल 5 किलोमीटर तक है। महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका एवं एलुमिना जैसे खनिजों से बनी है, इसलिए इसे Cl या सी सिलिका तथा एल एलुमिना कहा जाता है। महासागर की परपटी मुख्यतः सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी है, इसीलिए इसे सीमय या सी सिलिका तथा मय मैग्नीशियम कहा जाता है। चित्र 2.2 में इसका वर्णन हमें मिलता है। परपटी के ठीक नीचे मेंटल होता है, जो 2900 किलोमीटर की गहराई तक फैला होता है। इसकी सबसे आंतरिक परत क्रोड है, जिसकी त्रिज्या लगभग 3500 किलोमीटर है। अब एक नजर डालते हैं पृष्ठ संख्या सात पर दिए गए चित्रों और बॉक्सों पर। सबसे पहला चित्र 2.1 जो पृथ्वी के आंतरिक भाग को दर्शाता है, और यहाँ अलग-अलग विभाजन दिए हुए हैं। पृथ्वी की सबसे ऊपर की जो परत है उसको परपटी कहते हैं, जो सबसे ऊपर दिखाया गया है। नीचे है स्थलमंडल, उसके बाद मेंटल, क्रोड और आंतरिक क्रोड। ये चित्र संख्या 2.1 था।
और अब एक नजर डालते हैं बॉक्स पर जो इसी पृष्ठ पर दिया हुआ है और इसका शीर्षक है, क्या आप जानते हैं हमें क्या-क्या जानना चाहिए। आइए सुनते हैं। सबसे पहली बात, विश्व की सबसे गहरी खान दक्षिण अफ्रीका में स्थित है तथा इसकी गहराई लगभग चार किलोमीटर है। तेल की खोज में इंजीनियर छह किलोमीटर गहराई तक खोद चुके हैं। दूसरी बात, पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचने के लिए जो बिल्कुल असंभव है, आपको समुद्र की सतह पर 6000 किलोमीटर की गहराई तक खोदना होगा। इसी पृष्ठ पर चित्र संख्या 2.2 और इसमें पृथ्वी के आंतरिक भाग को चित्र में दिखाया गया है। सबसे ऊपर महाद्वीपीय पर्पटी, उसके बाद महासागर और फिर महासागरीय पर्पटी यहाँ पर दिखाए गए हैं। पृष्ठ संख्या आठ। अब सुनते हैं पाठ। यह मुख्यतः निकल एवं लोहे की बनी होती है तथा इसे निफे या नी निकिल तथा फे फेरस कहते हैं। केंद्रीय क्रोड का तापमान एवं दाब काफी उच्च होता है। शैल एवं khanij. पृथ्वी की पर्पटी अनेक प्रकार के शैलों से बनी है। पृथ्वी की पर्पटी बनाने वाले khanij पदार्थ के किसी भी प्राकृतिक पिंड को शैल कहते हैं। शैल विभिन्न रंग, आकार एवं गठन की हो सकती हैं। मुख्य रूप से शैल तीन प्रकार की होती हैं। आग्नेय शैल, जिन्हें इग्नियस कहते हैं, अवसादी शैल या सेडिमेंट्री एवं कायांतरित शैल कहते हैं, जिसे मेटामॉर्फिक भी कहा जाता है। द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है। इस प्रकार बने शैल को आग्नेय शैल कहते हैं। इन्हें प्राथमिक शैल भी कहते हैं। आग्नेय शैल दो प्रकार की होती है, अंतर्भेदी शैल एवं बहिर्भेदी शैल। क्या आप ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा की कल्पना कर सकते हैं? वास्तव में आग की तरह लाल द्रवित मैग्मा ही लावा है, जो पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकलकर सतह पर आता है। जब द्रवित लावा पृथ्वी की सतह पर आता है, यह तेजी से ठंडा होकर ठोस बन जाता है। पर्पटी पर इस प्रकार के बने शैल को बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। इसकी रचना बहुत महीन दानों वाली होती है। उदाहरण के लिए बेसाल्ट। दक्कन का पठार बेसाल्ट शैलों से ही बना है। द्रवित मैग्मा कभी-कभी भूपर्पटी के अंदर गहराई में ही ठंडा हो जाता है।
इस प्रकार बने ठोस शैलों को अंतर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दानों का रूप ले लेते हैं। ग्रेनाइट ऐसे ही शैल का एक उदाहरण है। लेई या मसालों तथा दानों का चूर्ण बनाने के लिए जिन अपघर्षण पत्थरों का उपयोग होता है, वे ग्रेनाइट के बने होते हैं। शैल लुढ़क कर, चटक कर तथा एक दूसरे से टकराकर छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाती हैं। इन छोटे कणों को अवसाद कहते हैं। ये अवसाद हवा, जल आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाकर जमा कर दिए जाते हैं। ये अदृढ़ अवसाद दबकर एवं कठोर होकर शैल की परत बनाते हैं। इस प्रकार की शैलों को अवसादी शैल कहते हैं। उदाहरण के लिए बलुआ पत्थर रेत के दानों से बनता है। इन शैलों में पौधों, जानवरों एवं अन्य सूक्ष्म जीवाणुओं जो कभी इन शैलों पर रहे हैं के जीवाश्म भी हो सकते हैं। आग्नेय एवं अवसादी शैल उच्च ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो सकती हैं। चित्र संख्या 2.3 में इसे देखा जा सकता है। उदाहरण के लिए चिकनी मिट्टी स्लेट में एवं चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है। अब आइए डालते हैं एक नजर पृष्ठ आठ पर दिए गए कुछ बॉक्स पर। सबसे पहला बॉक्स, उसका शीर्षक है, क्या आप जानते हैं? सबसे पहली बात, पृथ्वी के आयतन का केवल एक प्रतिशत हिस्सा ही पर्पटी है, चौरासी प्रतिशत मेंटल एवं पंद्रह प्रतिशत हिस्सा क्रोड है। पृथ्वी की त्रिज्या 6371 किलोमीटर है। दूसरा बॉक्स, और इसका शीर्षक है शब्द की उत्पत्ति। पहला शब्द है इग्नियस। ये एक लैटिन शब्द इग्निस से बना है और जिसका अर्थ है अग्नि। दूसरा शब्द है सेडिमेंट्री। इसका लैटिन शब्द है सेडिमेंटम, जिसका अर्थ है स्थिर। मेटामॉर्फिक, यह एक ग्रीक शब्द मेटामॉर्फोस से बना है, जिसका अर्थ है रूप परिवर्तन। अगला बॉक्स और इसका शीर्षक है शब्दावली और शब्द है जीवाश्म। शैलों की परतों में दबे मृत पौधों एवं जंतुओं के अवशेषों को जीवाश्म कहते हैं। और सबसे नीचे इस पृष्ठ पर चित्र संख्या 2.3 जो कायांतरित शैल में परिवर्तित अवसादी शैल को दिखाता है। पृष्ठ संख्या 9। आइए सुनते हैं पाठ। शैल हमारे लिए बहुत उपयोगी है। कठोर शैलों का उपयोग सड़क, घर एवं इमारत बनाने के लिए किया जाता है। आप पत्थरों का उपयोग कई खेलों में करते हैं। उदाहरण के लिए सात पत्थर यानी पिट्ठू, चिविड्डी यानी स्टापू या किटकिट, पाँच पत्थर यानी गिट्टी आदि।
आप अपने दादा दादी माता पिता पड़ोसियों से पूछकर कुछ अन्य खेलों की जानकारी प्राप्त करें। और आइए अब कुछ करके सीखते हैं। एक बॉक्स है और उसका शीर्षक है, आओ कुछ करके सीखें। आइए देखें क्या करने को कहा गया है। इसका वर्णन सुनते हैं। वर्णन है, अनेक स्मारकों के चित्र एकत्र कीजिए तथा पता कीजिए कि वे किन शैलों से बनी हैं। दो चित्र आपके लिए एकत्रित किए गए हैं। यहाँ पर दो चित्र हैं। जो पहला चित्र है वो लाल किले का है और इसके बारे में लिखा है, लाल किला लाल बलुआ पत्थर से बना है। और दूसरा चित्र है, बहुत ही प्रसिद्ध चित्र, ये ताजमहल का चित्र है और इसके बारे में लिखा है, ताजमहल सफेद संगमरमर से बना है। अब सुनते हैं पाठ। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि किन्हीं निश्चित दशाओं में एक प्रकार की शैल चक्रीय तरीके से एक दूसरे में ये परिवर्तित हो जाते हैं। एक शैल से दूसरे शैल में परिवर्तन होने की इस प्रक्रिया को शैल चक्र कहते हैं। आप जानते हैं कि द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल बन जाता है। ये आग्नेय शैल छोटे छोटे टुकड़ों में टूटकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होकर अवसादी शैल का निर्माण करते हैं। ताप एवं दाब के कारण ये आग्नेय एवं अवसादी शैल कायांतरित शैल में बदल जाते हैं। अत्यधिक ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैल पुनः पिघलकर द्रवित मैग्मा बन जाती है। यह द्रवित मैग्मा पुनः ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल में परिवर्तित हो जाता है। देखें चित्र संख्या 2.4। चित्र संख्या 2.4 और यहाँ शैल चक्र के बारे में बताया गया है, जिसके बारे में हमने अभी अभी सुना। और शैल चक्र कुछ इस प्रकार से बनता है। आग्नेय शैल मैग्मा में परिवर्तित होते हैं, मैग्मा कायांतरित शैल में परिवर्तित होता है और कायांतरित शैल अवसादी शैल में परिवर्तित होकर अवसाद या तलछट के रूप में परिवर्तित होता है। अवसादी शैल परिवर्तित होकर अवसाद या तलछट के रूप में परिवर्तित हो जाता है। ये शैल चक्र की प्रक्रिया है। पृष्ठ संख्या 10। आइए सुनते हैं पाठ। शैल विभिन्न खनिजों से बनी होती है। khanij प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले पदार्थ हैं, जिनका निश्चित भौतिक गुणधर्म एवं निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है। khanij मानव जाति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ का उपयोग ईंधन की तरह होता है, जैसे कोयला, प्राकृतिक गैस एवं पेट्रोलियम। इनका उपयोग उद्योगों, औषधि एवं उर्वरक में भी होता है, जैसे लोहा, एल्यूमीनियम, सोना, यूरेनियम आदि। इसी पृष्ठ पर एक बॉक्स है और जिस बॉक्स का शीर्षक है आओ कुछ करके देखें। आइए देखते हैं क्या-क्या करना है।
एक, आपके राज्य में कौन से khanij पाए जाते हैं? दो, अपनी कक्षा में दिखाने के लिए कुछ नमूने एकत्र कीजिए। अभ्यास। इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, पृथ्वी की तीन परतें क्या हैं? ख, शैल क्या है? ग, तीन प्रकार की शैलों के नाम लिखें। घ, बहिर्भेदी एवं अंतर्भेदी शैल का निर्माण कैसे होता है? च, शैल चक्र से आप क्या समझते हैं? छ, शैलों के क्या उपयोग हैं? ज, कायांतरित शैल क्या है? प्रश्न दो, सही उत्तर को चिन्हित कीजिए या सही उत्तर बताइए। क, द्रवित मैग्मा से बने शैल। एक, आग्नेय। दो, अवसादी। तीन, कायांतरित। ख, पृथ्वी की सबसे भीतरी परत। यहां भी तीन विकल्प दिए गए हैं, इनमें से कोई एक आपको बताना है। सबसे पहला विकल्प परपटी, दूसरा क्रोड और तीसरा मेंटल। ग, सोना, पेट्रोलियम एवं कोयला किसके उदाहरण हैं? यहां भी तीन विकल्प दिए गए हैं और ये तीन विकल्प इस प्रकार से हैं। एक, शैल, दो, khanij, तीन, जीवाश्म। घ, शैल जिसमें जीवाश्म होते हैं वो क्या होते हैं? आपके पास पुनः तीन विकल्प हैं। पहला विकल्प अवसादी शैल, दूसरा कायांतरित शैल और तीसरा आग्नेय शैल। च, पृथ्वी की सबसे निचली परत है। यहां भी तीन विकल्प आपके सामने और पहला विकल्प है परपटी, दूसरा मेंटल, तीसरा क्रोड। प्रश्न संख्या तीन, इन स्तंभों को मिलाकर सही जोड़े बनाइए। साथियों, यहाँ दो स्तंभ दिए गए हैं और दोनों स्तंभों में दिए गए शब्दों का आपको मिलान करना है। सबसे पहले पहला स्तंभ क क्रोड, ख khanij, ग शैल, घ चिकनी मिट्टी, च सीएल। और अब इसका मिलान आपको दूसरे स्तंभ में दिए गए शब्दों से करना है और वो है एक, पृथ्वी की सतह, दो, सड़क एवं इमारत बनाने के लिए उपयोग होता है, तीन, सिलिका एवं एलुमिना से बनता है, चार, इसका एक निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है, पांच, सबसे भीतरी परत, छह, स्लेट में बदलता है और सात, शैल के परिवर्तित होने की प्रक्रिया।
पृष्ठ संख्या ग्यारह। चार, कारण बताइए। क, हम पृथ्वी के केंद्र तक नहीं जा सकते हैं। ख, अवसादी शैल अवसाद से बनती है। ग, चूना पत्थर संगमरमर में बदलता है। पांच, आओ खेलें। क, इन वस्तुओं में उपयोग किए गए खनिजों की पहचान करो। ख, विभिन्न खनिजों से बनी कुछ अन्य वस्तुओं के चित्र बनाओ। यहाँ अंत में एक बॉक्स है और इस बॉक्स में कुछ वस्तुएं दी गई हैं और इन वस्तुओं की पहचान करें और बताएं कि किन खनिजों से ये वस्तुएं बनी हैं। सबसे पहली कढ़ाई, दूसरा आभूषण, तीसरा तवा, चौथा घंटी, पांचवां हथौड़ा और छठवां दीप। यहाँ ये पाठ समाप्त हुआ। अभी आप सुन रहे थे humara paryavaran ध्वनि पाठ्यपुस्तक का दूसरा अध्याय। शीर्षक था हमारी prithvi ke andar. वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग शानू मुक्सीम, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.